नमस्कार दोस्तो आप सभी का मेरे इस चैनल पर स्वागत है दोस्तो आज की वीडियो के जरिये हम आपके साथ एक मोटिवेशनल कहानी सेर करने जा रहे हैं जो आपको बहुत कुछ सिखाएगी और आपको बहुत पसंद भी आएगी तो चलिए कहानी की सुरुवाद करते हैं दोस्तो एक जंगल में एक काला कववा रहता था वो अपने काले रंग से बहुत परिशान था इसलिए वो काला कववा एक महतमा जी के पास चला जाता है और उनसे कहता है कि महतमा जी मैंने सुना है कि आप किसी का भी रूप परिवर्दित कर सकते हैं महात्मा जी में अपने इस काले रूप से बहुत परेशान हूँ और मुझे अपना यहा रूप बदलना है इसलिए मैं आपसे यह चाहता हूँ कि आप मेरे इस काले रूप को बदल देजिए उस काले कववे की यह सब बाते सुनने के बाद महात्मा जी उसे कहते हैं कि आखिर तुम्हें दिक्कत क्या है फिर वो काला कववा अपने दुख को बताते हुए महात्मा जी से कहता है महात्मा जी में काले रंग का हूँ और इसलिए मुझे काले रंग से घिन आने लगी है क्योंकि लोग मुझे देखते ही उड़ा देते हैं और अपने नजरों के सामने रखना पसंद नहीं करते कभी आपने देखा है कि किसी इनसान ने मुझे लाड़ प्यार से अपने घर में रखा है इसलिए मुझे बदलना है फिर महत्मा जी उससे कहते हैं कि ठीक है मैं तुमारे इस काले रूप को नए रूप में परिवर्तित कर दूँगा लेकिन उससे पहले तुम मुझे यह बताओ कि तुम किसकी तरह बनना चाहते हो कवे ने कहा कि मुझे हंस बनना है फिर महत्मा जी ने कहा इतनी सी बात अभी बना देता हूँ लेकिन हंस जेसा बनने से पहले यह चाहता हूँ कि तुम हंस से एक बार मिलकर के आओ और उससे तुम पूछ लो कि क्या वो खुष है कवे ने कहा कि बात तो सही है और वो कवा उड़ते हुए उस हंस के पास चला गया और उससे कहा कि मेरे मित्र हंस मैंने यह सुना है कि आप बहुत खुष है क्योंकि आपका रंग सफेद है फिर उस हंस ने कवे से कहा कि तुम्हें यह बेवकूब भरी बात किसने कह दी कि मैं अपने सफेद रंग के कारण खुष हूँ मैं अपने सफेद रंग के कारण बिलकुल भी खुश नहीं हूँ और यह सफेद रंग ही मेरे दुख का कारण है हंस की यह बाते सुनने के बाद कववे ने हंस से कहा कि भला सफेद रंग से किसी को क्या दिक्कत हो सकती है क्योंकि सफेद रंग तो कितना प्यारा और मुझे सफेद रंग तो बहुत पसंद है फिर हंस उस कवे से कहता है कि तुमने देखा है जब कोई वेक्ती मरता है तो उसकी अर्थी उठाई जाती है और उसकी अर्थी पर सफेद कलर की चादर ढखी जाती है ये कोई रंग है सफेद इसलिए मैं इस सफेद रंग से बहुत परेशान हूँ इसलिए अगर मुझे कभी अपना स्वरूप बदलने का मोका मिल जाए तो मैं अपने रूप को अवस्य बदल दूँगा फिर उस कवे ने उस हंसे कहा कि अरे वा आप भी अपना रूप बदलना चाहते हैं तो आप मेरे साथ चलिए एक महत्माजी के पास जो किसी के भी को परिवर्तित कर सकते हैं लेकिन वैसे आप बनना क्या चाहते हैं फिर उस हंस ने कवे से कहा कि मैं तोता बनना चाहता हूं क्योंकि तोते की लाल रंग की चोच और बाकी का सरीर हरे रंग का है इसलिए मैं तोता बनना चाहता हूं फिर वो दोनों उड़कर के उन और उनसे कहा कि हम दोनों को तोते जैसा बना दीजिये। महत्मा जी ने उन दोनों से कहा कि तोते जैसा बनने से पहले एक तोते से मिलकर के आओ, उससे पूछो कि क्या वो हरे और लाल रंग के वज़ा से खुश है। फिर वो दोनों उड़कर के तोते के पास चले गए, पहले तो वो तोता उनको मिला नहीं क्योंकि उस जगा पर बहुत जादा हरियाली थी, और उसमें हरे रंग का तोता ढूनना उनके लिए बहुत मुश्किल हो गया था, पड़ी मुश्किल से एक तोता उनको मिल गया, फिर वो दोनों उस तोते की बहुत तारीख करने लगे, कि तुम बहुत अच्छे हो, क्योंकि तुम्हारे पास तो दो-दो रंग है, इसलिए तुम तो बहुत खुष रहते होगे, और बहुत लोग तुमारी प्रसंसा भी करते हैं, उन दोनों की यह बात सुनने के बात, तोते ने उन दोनों से कहा, कि मैं खुश रहता हूँ, और या हरा रंग, या कोई खुश रहने की बात है, क्योंकि इतनी हर्याली में बड़ी मुश्किल से आपको मिल पाया हूँ, इसलिए या हरा रंग देखो, मुझे कितनी दिक्कत देता है, और मैं कोई खुश भीज नहीं क्योंकि मेरे इस रूप के कारण ही लोग मुझे पकड़ कर, कि अपने घर में ले जाते हैं, और पिंजरों में केद करकर लेते हैं, फिर मुझे से बहुत सारी बाते बुलवाते हैं, मैं तो बहुत परिशान हो गया हूँ, क्योंकि मेरे इस रूप के कारण, लोगों ने त अगर मुझे कभी मोका मिले तो मैं अपना रूप बदल लूँगा। तोते की मुझे यह सब दुख भरी बाते सुनने के बाद कववा और हंस ये दोनों एक दूसरे को देखने लगे और दोनों ने उस तोते से कहा कि हम दोनों तुमारे इस रूप को बदलने में तुमारी सा कर सकते हैं क्योंकि एक महत्मा जी है जो किसी के भी रूप को परिवर्टित कर सकते हैं फिर तीनों उड़कर के उन महत्मा जी के पास चले गए और उन तीनों ने महत्मा जी से कहा कि हमें मोर जैसा बना दीजिए फिर महत्मा जी ने उन तीनों से कहा कि ठीक है मैं तुम ती एले तुम तीनों एक मोर के पास जाकर के मिल लो और उससे पूछ लो कि क्या वो खुश है फिर तीनों उड़कर के एक मोर के पास चले गए और उससे पूछा कि तुम तो बड़े खुश हो, लगता है कि तुम से ज़्यादा खुश पक्सी इस दुनिया में कोई और नहीं हो सकता क्योंकि तुम्हारा कितना सुन्दा रूप है, क्या तुम निर्थे करते हो यह सब बाते सुनने के बाद मोर ने उन तीनों से कहा कि यही तो सबसे बड़ी परेशानी है कि मैं सुन्दर हूँ, तुम्हें एक आवास सुनाई दे रही है तीनों ने कहा कि हाँ, सुनाई दे रही है ऐसा लग रहा है कि कोई इनसान हमारे पास आ रहा है फिर मोर ने कहा कि बस खत्रा है, उड़ जाओ और वो तीनों वहां से उड़ गए और वो मोर वही पर ही रहा गया फिर उसके बाद एक तीर आया और आकर कि उस मोर को लग गया और वो मोर छटपटाने लगा और वो मोर छटपटाते हुए तीनों से कहने लगा कि सुन लो जिस हाल में हो उस हाल में ही खुश रहो कि कि मैं इतना सुन्दर हूँ इसलिए तो मेरा सिकार कर लिया जा रहा है और मेरे मरने के बाद मेरे पंको को निकाल कर बाजार में बेच दिया जाता है और फिर उस मोर ने कववे से कहा कि तुम सबसे ज़्यादा खुशो, फिर कवे ने कहा कि वो कैसे, मौर ने कवे से कहा कि तुमने कभी सुना है कि कभी कोई इंसान कवे को खा रहा है, इंसान मुर्गे के बच्चों को खा लेता है, लेकिन कवे को कभी नहीं खाता, इसलिए तुम सुरक्सित हो क्योंकि तुम से किसी को मतलब ही नहीं है और तुम अपने हाल में खुश हो लेकिन दिक्कत यही है कि तुम अपनी तुनला दूसरों से करने लगते हो और तुम दुखी हो जाते हो दोस्तों यह कहानी उन पक्सियों की नहीं है बल्कि आपकी और हमारी है हम जिस हाल में हैं उस हाल में हमें खुश रहना सीख लेना चाहिए अगर हम अपनी तुल्ला किसी और से करते रहेंगे तो इस तुल्ला का कोई अंत नहीं होता क्योंकि तुल्ला हमारे सुखों का अंत करने लगती है दोस्तों इसलिए कभी भी अपनी तुल्ला किसी और वेक्ती से कभी न करे क्योंकि आप हमेशा यहाँ याद रखना कि सूर्य और चंद्रमा इन दोनों का अपना अपना महत्व है और इसलिए इन दोनों की एक दूसरे से कभी तुल्ला नहीं की जा सकती क्योंकि दोनों में से जिसका समय जब आता है तब ही वह चमकता है दोस्तों आसा करता हूँ कि यह छोटी सी कहानी आपको पसंद आईयोगी और वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब अवस्य कर लें धन्यवाद